Hello friends, आज हम आप सभी को बताने जा रहे हैं panchayat chunav रिजर्वेशन के बारे में। दोस्तों, अगर आप मुखिया, सरपंच या जिला परिषद या किसी भी तरह का चुनाव अगर आप लड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको चेक करना चाहिए कि आपके पंचायत में जो सीट है वो रिजर्वेशन में किस कैटेगरी में आ रहा है। आप सभी पहले चेक कर ले कि आपका जो सीट है ओबीसी है या जनरल है या एससी एसटी है, पहले आप चेक कर लीजिए, उसके बाद ही आप चुनाव का प्रक्रिया तैयार कीजिए। तो आज दोस्तों हम इसके बारे में आप सभी को पूर्ण जानकारी देंगे, तो आप सभी इस video को पूरा देखें और अगर आप इस channel पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे channel को subscribe जरूर कर लीजिए, साथ में इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास share करें और like comment करना ना भूलें। तो video को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम दोस्तों क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद से हम यहाँ पे टाइप करेंगे S E C Bihar, S E C Bihar हम यहाँ पे एस ई sec bihar हम यहाँ पे टाइप कर लेंगे। अब यहाँ पे जैसे ही टाइप कीजिएगा उसके बाद से आपके सामने स्टेट इलेक्शन कमीशन बिहार का आपके सामने साइट खुलेगा, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। अब आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने स्टेट इलेक्शन कमीशन बिहार का जो पोर्टल है ओपन हो जाएगा। आप सभी को panchayat chunav के बारे में यहाँ पे आपको टोटल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। अगर आपको रिजर्वेशन चेक करना है तो पंचायत रिजर्वेशन आप जो देख रहे हैं उस पर आपको क्लिक कर लेना है। आप यहाँ पे पंचायत रिजर्वेशन पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक न्यू टैब ओपन होगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं आरक्षण और आपके पूरे ज़िले का नाम यहाँ पे शो करने लगेगा। अब इसमें आप अपना जो भी, आप जिस भी ज़िला से बिलोंग करते हैं तो इस ज़िले पे आपको क्लिक कर लेना है। आपका जो भी ज़िला होगा उस ज़िला पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने पंचायत जो आरक्षण कोटा है वो खुलेगा। अब हम अपने ज़िले पे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से आप जिला परिषद सदस्य, जिला समिति प्रमुख, उसके बाद से पंचायत समिति सदस्य, मुखिया, सरपंच, जिला परिषद अध्यक्ष, इसमें से आपको जो भी चेक करना है तो उस पर आप क्लिक करके आप यहाँ से उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं कि आपके यहाँ जो आरक्षण रोस्टर तैयार हुआ है वो उसमें किसका, किस कैटेगरी का नाम है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो आपको जिसके भी बारे में जानकारी लेना है उस पर आपको सिंपल से क्लिक कर लेना है।
अगर आपको देखना है कि मुखिया का जो सीट है वो S C, S T, O B C है तो उसके लिए आपको मुखिया पे आपको क्लिक करना है। आप मुखिया पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक न्यू पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगा, जिसमें आप देख सकते हैं आपके प्रखंड का नाम सबसे ऊपर आएगा। प्रखंड के नाम के आरक्षित किए गए निर्वाचन क्षेत्रों की सूची मुखिया पद हेतु। यहाँ पे आपके जितने भी प्रखंड है आपके ज़िले में उन सभी का आपके सामने आता जाएगा और उसमें आप अपने प्रखंड का जो पेज है उस पर आप जाइएगा और उसमें आप देख सकते हैं कि आपके पंचायत में जो सीट आरक्षित किया गया है मुखिया के लिए वो एससी है, एसटी है या ओबीसी है या जनरल है। तो जिसका भी सीट आरक्षित होगा वही चुनाव लड़ सकते हैं, बाकी दूसरा का नॉमिनेशन ही नहीं हो पाएगा। इसलिए आप इसमें सबसे पहले आप देख लें कि आपका जो सीट है वो आरक्षित है, जनरल है तो उसमें कोई भी चुनाव लड़ सकता है, लेकिन अगर S C, S T, O B C है तो उसमें जो जिस कैटेगरी का जो जाति का होंगे वही चुनाव लड़ सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने पंचायत में आके आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे कि मेरे ही पंचायत में आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे अनुसूचित जनजाति ही चुनाव लड़ सकता है, क्योंकि ये जो रोस्टर दोस्तों तैयार हुआ है वो 2016 का पिछले चुनाव का रोस्टर तैयार हुआ है। इसी रोस्टर के हिसाब से इस साल भी चुनाव होगा, 2021 में भी इसी रोस्टर के हिसाब से चुनाव होगा, क्योंकि दो साल पे चेंज होता है। तो पिछले साल दोस्तों 2016 में पिछले चुनाव में चेंज हुआ है, तो ये फिर अगले चुनाव में चेंज होगा। इस चुनाव में यही रोस्टर के अनुसार काम होगा। जो जो चुनाव पिछले साल अगर एस सी एस टी था वही इस साल भी रहेगा। पिछले साल का मतलब 2016 में दोस्तों, जो 2016 में आपके यहाँ कैटेगरी था वही कैटेगरी 2021 में भी रहेगा, वही लोग चुनाव लड़ेंगे, उसी जाति का ही चुनाव लड़ पाएंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों कि पिछले 2016 में जो आरक्षण रोस्टर था वो आपके पंचायत में किस जाति के तहत था, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर आपको सरपंच के लिए या जिला परिषद के लिए चेक करना है तो आप उसी तरह फिर बैक जाइएगा। बैक जाने के बाद से वहाँ से आप फिर ऐसे ही बैक जाइएगा। अगर आपको जिला परिषद या इसमें से जिसका भी चेक करना है आप उस पर सरपंच का ही अगर चेक करना है तो आप सरपंच पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक फिर न्यू पीडीएफ डाउनलोड होगा और यहाँ पे आपके पूरे ज़िले का प्रखंड बाई प्रखंड यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा और इसमें से आप अपने प्रखंड में जाइएगा और उसके बाद से अपने पंचायत के सामने देखिएगा कि आपके यहाँ जो रोस्टर जातिगत रोस्टर जो तैयार किया गया है उसमें एससी है, एसटी है या ओबीसी है या जनरल है। यहाँ से आप बड़ी आसानी से चेक कर सकते हैं। चेक तो दोस्तों <clears throat> आशा करते हैं आपको ये video पसंद आया है। अगर आपको ये video पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि जब भी हम इस तरह का video लेके आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन मिल सके। और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें दोस्तों। उसके बाद से लाइक comment करना ना भूलें। Thanks.